नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं, जहां आज कुछ ही घंटों के बाद Arvind Kejriwal को दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया जाएगा। ढाई बजे का वक्त बताया जा रहा है जब Arvind Kejriwal की पेशी ईडी कोर्ट में करेगी। और बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि ईडी की तरफ से 10 दिन की रिमांड मांगी जा सकती है। इस बीच एक बड़ी अपडेट आपको दे दें, Arvind Kejriwal ने अपनी अर्जी को Supreme Court से वापस ले लिया है। दरअसल Arvind Kejriwal भागे भागे Supreme Court पहुंचे थे, याचिका दाखिल की गई थी, Supreme Court सुनवाई के लिए तैयार भी हो गया था, लेकिन अब ये ताजा अपडेट सामने आ रही है कि जो गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका Supreme Court में दाखिल की गई थी उसे Arvind Kejriwal ने वापस ले लिया है। तस्वीरों में देखिए कि किस तरह से आम आदमी पार्टी का हल्ला बोल जारी है। पूरे देश भर में देशव्यापी आंदोलन की बात आम आदमी पार्टी की तरफ से की जा रही है। दिल्ली के आईटीओ के बाहर जबरदस्त सुरक्षा बल की तैनाती भी है। साथ में आम आदमी पार्टी के तमाम बड़े नेता सड़कों पर उतर आए हैं। Saurabh Bharadwaj जिसे हिरासत में लिया गया है, Atishi Marlena को भी हिरासत में ले लिया गया है। दरअसल धारा 144 पूरे दिल्ली में लागू है, लेकिन उसके बावजूद भी आम आदमी पार्टी के तमाम नेता सड़कों पर उतर आए हैं, kejriwal की गिरफ्तारी का विरोध कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं, बैरिकेडिंग लेकर खड़े हैं, लेकिन पोस्टर बैनर के साथ जो विरोध किया जा रहा है उसको लेकर पुलिस की भी कार्रवाई ताबड़तोड़ जारी है। तो आज kejriwal की कोर्ट में पेशी होगी, उससे पहले ही kejriwal ने Supreme Court में हार मान ली है। तो क्या कुछ जुड़ी बड़ी अपडेट अब तक की है आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. कल रात को भागे भागे गए थे Supreme Court, सुनवाई नहीं हुई, सुबह सुनवाई के लिए Supreme Court तैयार भी हो गया था, लेकिन अब याचिका वापस क्यों ले ली गई?
देखिए, वापस इसको नहीं कहते हैं, इसको कहते हैं कि Supreme Court से भाग खड़े हुए kejriwal. कारण ये है कि कई सारे सबूत, कई सारी जानकारियां ईडी ने उपलब्ध पहले से कर रखा था, जिसके आधार पर दिल्ली हाई कोर्ट ने इनको कोई रियायत नहीं दी थी। अब और भी कई सारे नए दस्तावेज, नए सबूत kejriwal के घर से मिले हैं। भागना इसलिए पड़ा उनको क्योंकि इनको लगा मनु सिंघवी साहब को कि मैं घुसूंगा, रिट पिटीशन डालूंगा और हेबियस कॉर्पस के तहत जो है हम अपने फंडामेंटल राइट का इस्तेमाल करते हुए गिरफ्तारी को जो है नल एंड वॉइड करवा देंगे। लेकिन जैसे ही सुनवाई शुरू होती उसके पहले ही ईडी की तरफ से एक कैविएट डाल दिया गया। कैविएट में यह कहा गया कि कोई भी फैसला लीजिएगा बिना हमारे सुने नहीं।
तो सिंघवी साहब को समझ में आ गया कि भाई अगर ये लोग आएंगे तो ये लोग तो सबूत दिखाएंगे। वही सबूत जो दिल्ली हाईकोर्ट में दिखाया गया और वहां जो हश्र हुआ वही हश्र यहां होगा। उन्होंने इमीडिएटली कह दिया, ऐसे तो बड़ी हड़बड़ाहट थी, कल रात में उफान मार रहे थे ये, कभी सीजीआई के घर, कभी रजिस्ट्रार के घर, कभी सुनवाई करो ये इलीगल है, ये गुंडागर्दी है, वो पता नहीं। और सीजीआई के सामने जब गए तो सीजीआई ने कहा कि भाई आप कोर्ट नंबर टू में चले जाइए, स्पेशल बेंच के सामने। खन्ना साहब के पास जब ये पहुंचे जस्टिस खन्ना के सामने, तो जस्टिस खन्ना ने पूछा कि भाई क्या बात है, रिट पिटीशन है? बोले हाँ सर, चीफ जस्टिस ने कहा है आपके सामने जो है अपीयर होने के लिए। तो वहां पे सिंघवी साहब ने एक डायलॉग दिया, जस्टिस खन्ना को बताया। उन्होंने बताया कि देखिए अभी तो पहला वोटिंग हुआ भी नहीं है, अभी तो सिर्फ चुनाव की घोषणा हुई है, और अगर ऐसे ही चलता रहा तो चुनाव से पहले कई दर्जन नेता जो है वो जेल के अंदर चले जाएंगे, इसलिए बड़ा मामला जरूरी है। एक घंटे के अंदर में जैसे ही ये कैविएट आया ईडी की तरफ से कि हम भी अपनी बात रखेंगे, सबूत पेश करेंगे, ये भाग खड़े हुए। क्या कहा कि भाई अब हम भी हम नहीं, हम जा रहे हैं वापस, ढाई बजे सुनवाई है रॉज एवेन्यू कोर्ट में। अब लीगल मसला बस एक बचा हुआ है, ढाई बजे रॉज एवेन्यू कोर्ट में, जहां पे इनकी सुनवाई होगी और उसके बाद इनको हिरासत में भेजा जाएगा, क्योंकि सबूतों का अंबार है ईडी के पास।
तो Supreme Court से तो भाग खड़े हुए हैं, लेकिन अब lower court में अपील करेंगे।
अपील नहीं है तो जब गिरफ्तारी होती है तो आरोपी को कोर्ट में ले जाया जाता है, कोर्ट में पेश किया जाता है और तमाम दलीलों को सुनने के बाद जज साहब को ये लगता है कि इसकी कस्टडी ज़रूरी है, इसको गिरफ्तार करके ही इससे पूछताछ करना ज़रूरी है, तो उनको हिरासत में भेज दिया जाता है। तो ये एक कानूनी प्रक्रिया है। वहाँ पे अगर सिंघवी साहब ये कन्विंस करने में कामयाब हो जाते हैं कि गिरफ्तारी की ज़रूरत नहीं है तो फिर उनको छूट मिल सकती है, लेकिन ऐसा होता दिख नहीं रहा।
लेकिन क्या कन्विंस कर पाएंगे, क्योंकि बात यही करेंगे कि kejriwal कॉपरेट करेंगे पूछताछ में, आप गिरफ्तारी मत कीजिए, बिना गिरफ्तारी के ही कॉपरेट करने को तैयार है, लेकिन कल भी कॉपरेट नहीं कर रहे थे, इतने समन दिए गए तो भी कॉपरेट नहीं किया, तो आगे क्या कॉपरेट करेंगे?
देखिए, जो जो आदमी समन से भाग रहा हो, जो कह रहा हो कि भाई हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से आएंगे, और तो और जाने दीजिए, पिछले 24 घंटे में अभी तक एक भी ऐसी खबर नहीं आई कि जिसमें ये पता चल रहा हो कि ये ईडी के साथ कोऑपरेट कर रहे हों। घर के अंदर कई सारे जासूसी वाले दस्तावेज मिल गए हैं, ईडी अधिकारियों की जासूसी ये कर रहे थे, इनसे पूछताछ की गई, कई सारे सवाल पूछे गए, किसी का जवाब नहीं दिया। kejriwal ये जो मीडिया के सामने शेर बनता था, ईडी के सवालों के सामने ये भीगी बिल्ली बन गया, ये गूंगा और बहरा हो गया। ऐसा लग रहा था कि ईडी के सवाल को ना वो सुन पा रहा है, ना मुंह से कोई आवाज़ निकल रही है। तो ये तो बिल्कुल ही कोऑपरेट नहीं कर रहा है या, और इसलिए ये एक बड़ा आधार बन जाएगा कि इसकी हिरासत जो है वो 10 दिन के लिए, आपने सही कहा 10 दिन की मांग की जाएगी, तो ये समझ लीजिए कि 10 दिन की मांग की जाती है तो 5 से 7 दिनों की जो है वो मिल जाती, फिर वो एक्सटेंड होता चला जाता है। जैसे
लेकिन ये टाइमिंग बहुत अहम है, सैटरडे संडे है, होली भी है, ऐसे में तो kejriwal की मुसीबत भारी है।
देखिए, मुसीबत तो है ही, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, क्योंकि आज ही उनको 5-6 दिन का अगर ये दे दिया जाता है तो होली तो ये अपने दोस्तों के साथ मनाएंगे। लेकिन दिक्कत क्या है, kejriwal की मुसीबत सिर्फ लीगल ही नहीं है, पॉलिटिकल भी है, ऑर्गेनाइजेशनल भी है। पार्टी का क्या होगा, कैसे कैसे क्या होगा। आपने तस्वीरों को भी दिखाया कि किस तरीके से इन लोगों ने ये कहा था कि भाई हम तो देशव्यापी आंदोलन करेंगे, कहीं से कोई तस्वीर नहीं आ रही। भाई मीडिया वालों को तो पैसे दे दे करके आपने बाकायदा गुलाम बना रखा है कि कहीं भी छोटी छोटी भी अगर तस्वीरें आ रही है तो वो टीवी पे चलता। भाई आपने देखा कोई बेंगलुरु में, पटना में, लखनऊ में, जयपुर में, मुंबई में, भोपाल में कहीं से कोई तस्वीरें आ रही है? इवन आप ये तो जाने दीजिए, पंजाब से भी कोई तस्वीरें उस तरह की नहीं आ रही है कि भारी भरकम जो है कोई आंदोलन।
कहाँ है भगवंत मान, नजर नहीं आ रहे।
भगवंत मान तो खुशी मना रहे होंगे कि चलो भला टली, ये जो रोज फोन कर करके फोन कर करके हमें जो है डिस्टर्ब किया करता था, सुपर बॉस बना हुआ था, हमारे माथे से ये बर्डन हटा है, अब आराम से मैं इंडिपेंडेंट होकर के चीफ मिनिस्टर की का दायित्व जो है निभा पाऊंगा।
देखिए, जो तस्वीरों की बात कर रहे हैं वो अपने दर्शकों को दिखाते हैं। देखिए, ये सुबह से ही लगातार इस तरह का विरोध प्रदर्शन जो है वो आम आदमी पार्टी के दफ्तर के बाहर किया जा रहा है। आईटीओ में आम आदमी पार्टी के नेताओं की तरफ से विरोध किया जा रहा है। हालांकि पुलिस के लाख मना करने के बावजूद भी जो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता है, नेता है, वो सड़क पर उतरे। और मैंने आपको अपडेट बताई कि आम आदमी पार्टी के कई ऐसे नेता हैं जिनको हिरासत में लिया गया है, जिसमें Saurabh Bharadwaj और आतिशी का भी नाम है। लेकिन ये विरोध प्रदर्शन में आम आदमी पार्टी के नेता कार्यकर्ता तो नजर आ रहे हैं, लेकिन विपक्षी गठबंधन में आम आदमी पार्टी शामिल है। सोशल मीडिया पर तो राहुल गांधी बयान दे रहे हैं, प्रियंका वाड्रा दे रही है, तमाम विपक्ष के जो बड़े नेता है उनका स्टेटमेंट आ रहा है। इस विरोध में कोई क्यों नहीं विपक्ष का एक बड़ा नेता खड़ा नजर आया?
देखिए, चोरों के साथ कोई खड़ा नहीं होता, भ्रष्टाचारी के साथ कोई खड़ा नहीं होता। एक मोरल क्वेश्चन भी है। ये लोग तब आते जब दिल्ली की जनता इसके समर्थन में खड़ी हो गई होती।
लेकिन आम आदमी पार्टी की तरफ से ये अपील की गई थी, रिक्वेस्ट किया गया था कि विपक्षी गठबंधन के नेता।
भाई अपील करने अपील अपील करने से क्या होगा? आपने तो कल इतनी बड़ी बड़ी डींगे हाँक रहे थे कि दिल्ली की जनता जो है कल लाखों की संख्या में सड़कों पे आ जाएगी। ये भाड़े के कुछ लोग जहां पे मेन प्रदर्शन होना था, आम आदमी पार्टी के दफ्तर पे इन्होंने ऐलान किया था कि वहां से ये भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर को घेरेंगे।
वहां पे जमा पूंजी कुल मिलाकर के 300-400 लोग पहुंचे। ये कौन लोग हैं? ये लोग सब टिकटार्थी हैं, एमएलए के रिश्तेदार हैं, तो पार्षद हैं, पार्षद के रिश्तेदार हैं, वही लोग पहुंचे हैं। आम जनता कहाँ है? आम जनता नजर नहीं आई, भीड़ नहीं हुई। अगर दिल्ली की जनता बिल्कुल kejriwal के लिए इतना मरी जा रही होती और पूरा दिल्ली के लाखों लोग अगर बाहर आ गए होते तो राहुल गांधी भी नजर आते, तो प्रियंका वाड्रा भी नजर आती, सारे लोग। ये डेमोक्रेसी है, पब्लिक मूड के खिलाफ कोई नहीं जाता।
हालांकि खबरें आई कि राहुल गांधी जाएंगे, इनके परिवार वालों से मुलाकात करेंगे। राहुल गांधी ने इनकी पत्नी को फोन भी किया है, फोन पे बातचीत भी की है, लेकिन जाने वाले थे उसको लेकर अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं है।
देखिए दिक्कत क्या है, मैं बार बार कह रहा हूं, राहुल गांधी चीजों को ओवर एस्टिमेट कर देते हैं या बिल्कुल अंडर एस्टिमेट कर देते हैं। रियलिटी से उनको कोई रिश्ता नहीं है। उनको लगा कि भाई कल जो है बहुत भीड़ आ जाएगी, आम आदमी पार्टी का काडर है तो ये है वो है, वो साइकी में रहते हैं। kejriwal जब नया नया आया था तो कांग्रेस की मीटिंग में राहुल गांधी कहते थे कि kejriwal से सीखो राजनीति कैसे की जाती है। अब उस उधेड़बुन में आपने दिल्ली के नेताओं को भेज दिया, वो अपने मन से नहीं आए, उनको बाकायदा राहुल गांधी की तरफ से कहा गया कि भाई जाइए वहां पे।
और संदीप दीक्षित कह रहे हैं कि गिरफ्तारी अन्याय है।
हाँ, तो वो कल तक ये, कल तक यही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कि kejriwal महाभ्रष्ट है, अब गठबंधन हो गया तो ये जो है सत्य हरिश्चंद्र हो गया। अब दिक्कत क्या है कि जैसे ही ये खबर आई, बिल्कुल सही, इनको लगा कि बहुत विरोध प्रदर्शन होगा, चूंकि लोग इकट्ठा नहीं हुए, लोगों ने kejriwal का समर्थन नहीं किया, सारे लोग बैकफुट पर चले गए। क्योंकि फिर क्या होगा कि भाई गिरफ्तारी भी हो जाएगी, ये जेल भी चले जाएंगे, इनका नाम भी जो है जगहसाई हो जाएगा कि भाई देखो भ्रष्टाचारियों के साथ कांग्रेस पार्टी खड़ी हो गई। और ये सारा जो खेल जो है वो मतलब ये kejriwal को ईडी ने गिरफ्तार भी किया, हाईकोर्ट से भी झटका लगा, Supreme Court से भी आप भाग गए। अब ढाई बजे जो सुनवाई होगी वो final nail in the coffin होगा और उसके बाद इनको तिहाड़ भेज दिया जाएगा। जनता इनके साथ नहीं, पब्लिक इनके साथ नहीं, नेता इनके साथ नहीं, गठबंधन वाले लिप सर्विस कर रहे हैं, ट्वीट कर दे रहे हैं, ट्वीट कर देने से समर्थन थोड़ी होता है। तो ये सारी चीजें जो हो रही है, तो ये बहुत बड़ी मुसीबत kejriwal के राजनीति के ऊपर। पर्सन तो पर्सनल तो है ही कि वो जेल जाना पड़ेगा, लेकिन आम आदमी पार्टी के एग्जिस्टेंस के ऊपर भी अब सवाल खड़े हो गए।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो वाकई में ये Arvind Kejriwal के लिए बहुत बड़ा झटका है। कल देर रात ही गिरफ्तारी हुई है, उसके बाद आज दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में Arvind Kejriwal की पेशी होनी है। ईडी की तरफ से 10 दिनों की रिमांड मांगे जाने की खबर है। ईडी के पास पुख्ता सबूत है। Arvind Kejriwal ईडी के साथ कॉपरेट नहीं कर रहे हैं, सवालों का जवाब नहीं दे रहे हैं, तो ईडी के पास पुख्ता आधार है। उसी आधार को सामने रखकर ईडी kejriwal की कस्टडी की मांग करेगी और पूरी उम्मीद है कि के, kejriwal को दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट से बड़ा झटका लगेगा। उससे पहले ही kejriwal ने Supreme Court से अपनी अर्जी वापस ले ली है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.